इंजन के सिलेंडर में जब एयर फ्यूल का मिक्सचर इस सिलेंडर में आता है तो इसको ज़रूरत होती है एक चिंगारी की, जो इस फ्यूल को जला सके। और यहाँ पर काम होता है spark plug का। यदि spark plug नहीं होगा तो सिलेंडर में आग नहीं जलेगी और पिस्टन पर कोई भी फोर्स नहीं लगेगा, जिसकी वजह से इंजन स्टार्ट ही नहीं होगा। तो spark plug बहुत ही बेहतरीन इंजीनियरिंग को काम में लेकर फ्यूल को इग्नाइट करने का काम करता है। जब spark plug spark जनरेट करता है तो इसको पंद्रह से बीस हजार वोल्ट की ज़रूरत होती है और गाड़ी में सिर्फ बारह वोल्ट की बैटरी लगी रहती है। तो इतना वोल्टेज कहां से लाया जाए? इसके लिए spark plug को इतना वोल्टेज देने का काम करती है ignition coil. Ignition coil एक ट्रांसफार्मर ही होता है जो बैटरी से मिल रहे बारह वोल्ट को बहुत हाई वोल्टेज में बदल देता है। इस कोयल के बीच में एक आयरन की कोर होती है कुछ इस टाइप की, और इस कोर के चारों तरफ सबसे पहले प्राइमरी वाइंडिंग को सेट किया जाता है। प्राइमरी वाइंडिंग में सिर्फ और सिर्फ दो सौ से तीन सौ टर्न ही होते हैं। अब प्राइमरी वाइंडिंग को सिर्फ बारह वोल्ट की सप्लाई मिल रही है बैटरी से, तो इस वोल्टेज को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए एक कैपेसिटर और कॉन्टैक्ट ब्रेकर को साथ में लगाते हैं। कैपेसिटर और कॉन्टैक्ट ब्रेकर बैटरी से मिल रहे बारह वोल्ट को बढ़ाकर प्राइमरी वाइंडिंग में तीन सौ वोल्ट तक पहुंचा देते हैं। प्राइमरी वाइंडिंग के बीच में सेकेंडरी वाइंडिंग को सेट किया जाता है और सेकेंडरी वाइंडिंग में बीस से इक्कीस हजार नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, कुछ इस टाइप से। दोस्तों नंबर ऑफ टर्न से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब वायर को एक राउंड लगा दिया जाता है तो एक टर्न हो जाता है, दो लगा दिए जाते हैं तो दो टर्न हो जाते हैं। इस तरीके से सेकेंडरी वाइंडिंग में बीस से इक्कीस हजार टर्न होते हैं। और जब हम वाइंडिंग को बनाते हैं उस टाइम इनको फिक्स कर लेते हैं कि कितने टर्न हमें कौन सी वाइंडिंग में लगाने हैं। जब प्राइमरी वाइंडिंग में बैटरी से सप्लाई दी जाती है तो इसके पास में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा और magnetic field line secondary winding के पास में भी पहुंचेगी और सेकेंडरी वाइंडिंग में भी करंट फ्लो होने लग जाएगा। जब हमने वेल्डिंग ट्रांसफार्मर के बारे में बात की थी तो इस वीडियो में मैंने इस कैलकुलेशन के बारे में बताया था और हल्का सा मैं फिर से बता रहा हूं, तो आप इस वीडियो को एक बार जरूर से देखना। एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है जिसमें प्राइमरी वाइंडिंग में नंबर ऑफ टर्न्स है तीन सौ, यही एन वन है, और सेकेंडरी वाइंडिंग में नंबर ऑफ टर्न्स है इक्कीस हजार, यही एन टू है। प्राइमरी वाइंडिंग का वोल्टेज we one तीन सौ वोल्ट है और सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज हमें निकालना है। सिंपल सी कैलकुलेशन करने पर हमें वोल्टेज मिल जाएगा इक्कीस हजार वोल्ट। इस तरीके से ignition coil बैटरी से बारह वोल्ट को लेकर इक्कीस हजार वोल्ट तक बढ़ा देती है और यह वोल्टेज जाता है spark plug के पास में, जो सिलेंडर के ऊपर लगा रहता है। spark plug के बीच में सेंटर इलेक्ट्रोड होता है। यह इलेक्ट्रोड निकेल या प्लेटिनम का बना होता है और इसी इलेक्ट्रोड से इक्कीस हजार या इससे भी ज़्यादा वोल्टेज फ्लो करता है। और आज के टाइम में आपको पता है गाड़ियों में बहुत सारे फंक्शन होते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, इंटरनेट फैसिलिटी और इन वायरलेस फंक्शन की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या रेडियो वेव भी होती है और यह वेव इस हाई वोल्टेज को इंटरफेरेंस कर सकती है। इसलिए इस सेंटर इलेक्ट्रोड के बीच में एक रेजिस्टेंस लगा रहता है जो बाहर से मिल रहे एक्सटर्नल इंटरफेरेंस को ख़त्म करने का काम करता है।
दोस्तों आज के टाइम में हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें प्रैक्टिकल चीज़ें कम है और थ्योरी ज़्यादा है, और यह सिस्टम हमें मजबूर कर देता है दस से बारह हज़ार की नौकरी करने के लिए या फिर सरकारी नौकरी की तैयारी करने के लिए, क्योंकि हमारे पास में कोई बेहतरीन स्किल होती ही नहीं है और डिग्रियां आज के टाइम में कौड़ियों के भाव बिक रही है। लेकिन इंडियन इंडस्ट्री में आज एक ऐसी स्किल है जो एक्सप्लोड कर रही है और उसका नाम है थ्री डी एनिमेशन। आप उन यूट्यूब चैनल को भी देख सकते हो जो थ्री डी में अपना कॉन्टेंट क्रिएट करते हैं, उनकी ग्रोथ कितनी ज़बरदस्त है और ऐसा LifeAda के साथ में भी है। इस बेहतरीन थ्री डी एनिमेशन की स्किल को आप भी सीख सकते हो और हमने इस कोर्स की फीस सिर्फ आपके फ़ोन रिचार्ज के बराबर रखी है। अब दोस्तों सोचना आपको है कि इस एनिमेशन को देखना चाहते हो या क्रिएट करके अपनी लाइफ सेट करना चाहते हो। एक बात का ध्यान रखना, आज के टाइम में फ्यूचर सिर्फ और सिर्फ स्किल्स का ही है, डिग्रियों का कोई फ्यूचर नहीं है। वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। अब वापस पॉइंट पर आते हैं। इक्कीस हज़ार वोल्ट बहुत ज़्यादा है तो यह कार में बैठे हुए लोगों को नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए सेंटर इलेक्ट्रोड के चारों तरफ एल्यूमिनियम ऑक्साइड सेरेमिक से बना हुआ इंसुलेटर लगा रहता है। यह इंसुलेटर हाई प्रेशर और टेम्परेचर को सहन कर सकता है, क्योंकि जब spark plug spark create करता है तो सिलेंडर के अंदर फ्यूल और एयर का मिक्सचर जलता है, जिससे एक धमाका होता है और इस धमाके में कंप्रेस हुई गैसेस पिस्टन पर फोर्स लगाती है और पिस्टन नीचे की तरफ जाता है और पिस्टन क्रैंकशाफ्ट पर फोर्स लगाता है और क्रैंकशाफ्ट रोटेट करने लग जाती है। तो जब सिलेंडर में धमाका होता है तो ये फोर्स spark plug पर भी लगता है और कहीं से सिलेंडर में गैस लीक ना हो जाए इसलिए इंसुलेटर हाई प्रेशर और टेम्परेचर को सहन कर सके ऐसी प्रॉपर्टीज इसको दी जाती है। इंसुलेटर के चारों तरफ ग्राउंड इलेक्ट्रोड लगा रहता है जो लोहे का बना होता है और ग्राउंड इलेक्ट्रोड के चारों तरफ थ्रेड्स भी बने रहते हैं जो सिलेंडर के ऊपर spark plug को टाइट करने में काम आते हैं। अब जो spark plug का वर्किंग प्रिंसिपल है वह रियली में कमाल का है। सेंटर इलेक्ट्रोड और ग्राउंड इलेक्ट्रोड के बीच में हल्का सा गैप रखा जाता है। जो सेंटर इलेक्ट्रोड होती है वह पॉजिटिव का काम करती है और ग्राउंड इलेक्ट्रोड नेगेटिव का, और ग्राउंड इलेक्ट्रोड सिलेंडर के साथ में टच रहती है और सिलेंडर इंजन से और इंजन कार की बॉडी से। इसलिए आपने देखा होगा कि कार की बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल को कार की बॉडी से टच किया जाता है ताकि नेगेटिव के लिए हमें अलग से वायर ना लगाना पड़े, कार की बॉडी ही नेगेटिव वायर का काम करती है। आप घर पर ट्राई करना, किसी बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव को जब हम टच करते हैं तो एक spark जनरेट होता है, लेकिन वहां पर जब हम दोनों वायर को टच करेंगे तभी स्पार्किंग होगी। लेकिन spark plug में बहुत हाई voltage होता है और इतने वोल्टेज के पास में नेगेटिव वायर को ले जाएंगे तो टच करने की जरूरत नहीं है, दूर से ही स्पार्किंग होने लग जाएगी।
तो जब सिलेंडर के अंदर एयर फ्यूल का मिक्सचर ऊपर की तरफ कंप्रेस हो जाता है तब spark plug में सप्लाई दी जाती है और जैसे ही सप्लाई दी जाएगी तो एक ज़बरदस्त spark क्रिएट होगी और यही spark फ्यूल में आग लगा देगी और spark plug की सप्लाई बंद कर दी जाएगी। इसके बाद की प्रोसेस आप इस वीडियो को देखकर समझ सकते हो, जिसमें मैंने डिटेल से बताया है फोर स्ट्रोक इंजन कैसे काम करता है। अब इतने हाई voltage की वजह से spark plug का टेम्परेचर एक हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाता है, लेकिन interestingly spark plug combustion chamber में टेम्परेचर को बढ़ाते नहीं है बल्कि कम करते हैं। जो हाई स्पीड कार आती है जैसे स्पोर्ट्स कार, उनमें इंजन बहुत ज़्यादा फास्ट काम करता है, जिसकी वजह से उनका इंजन बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। तो उनमें लगे हुए spark plug में इंसुलेशन की लेंथ कम होती है, जिसकी वजह से हीट जल्दी बाहर निकल जाती है और spark plug combustion chamber में अनवांटेड हीट को बाहर निकाल देता है, इसलिए इनको cold spark plug भी बोलते हैं। लेकिन एक ऐसी कार जिसकी स्पीड नॉर्मल है, इंजन के आर पी एम भी ज़्यादा नहीं है, तो उनमें hot spark plug लगा रहता है, जिनमें लॉन्ग इंसुलेशन होता है, जिसकी वजह से इनको कूल होने में टाइम लगता है। तो spark plug हर कार के इंजन के हिसाब से लगाया जाता है। spark plug की एक लाइफ होती है। जिन spark plug में सेंटर इलेक्ट्रोड निकेल की लगी रहती है उनमें तीस हज़ार किलोमीटर के बाद में spark plug को बदलना पड़ता है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से थ्री डी एनिमेशन के कोर्स को जरूर से ज्वाइन करना। अपन सब मिलकर थ्री डी कम्युनिटी बिल्ड करते हैं और कुछ बेहतरीन करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा दोस्तों ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप हमें सपोर्ट कर सकते हो। हमारे जैसे साइंस से जुड़े हुए चैनल को फाइनेंशियली बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, तो आपका साथ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you दोस्तों।